हेलो दोस्तों, KAABIL ACADEMY के यूट्यूब चैनल में मैं Biswajit Sir आपका फिर से स्वागत करता हूं। हमने एक मुहिम चलाई थी, हमें पढ़ना था इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में। हमने इससे पहले प्राइमरी एक्टिविटी, secondary activity के बारे में जानकारी हासिल की। अब उसके बाद हमने चालू किया था TERTIARY ACTIVITIES के बारे में। TERTIARY ACTIVITY रिलेटेड हमने इंट्रोडक्शन एक वीडियो बनाया था, जहां पे हमने जाना था विभिन्न प्रकार के ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन के बारे में। आज हम जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं यह ROADWAYS के ऊपर। ये ROADWAYS होता क्या है, ROADWAYS से हमें क्या फ़ायदा मिलता है और कितने टाइप के ROADWAYS विश्व भर में प्रचलित है। आइए शुरू करते हैं ROADWAYS के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे ट्रांसपोर्टेशन और एक बार ये ट्रांसपोर्ट होता क्या है। हमने पढ़ा था किसी भी पण्य सामग्री को एक जगह से दूसरा जगह या इंसान को एक जगह से दूसरा जगह पहुंचाने का पीड़ा उठाती है ROADWAYS. सही है, ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन में हम देखें कि ये ट्रांसपोर्टेशन सिर्फ सामान को एक जगह से दूसरा जगह नहीं, बल्कि सभ्यता को एक जगह से दूसरा जगह या एक स्टेज से दूसरा स्टेज में पहुंचाने को मदद करता है। सही है, मतलब ट्रांसपोर्टेशन अगर सही नहीं रहेगा तो हम अपने सभ्यता को एक जगह से दूसरे जगह या एक स्टेटस से दूसरे स्टेटस तक नहीं ले जा सकते हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन का इम्पोर्टेंस कितना ज़्यादा है हम सब जानते हैं। नहीं, अगर ट्रांसपोर्टेशन सही नहीं रहेगा तो हमें देरी होगा, और देरी मतलब सभ्यता या अपना डेवलपमेंट देर से होना। सही है, तो इम्पोर्टेंस ऑफ ROADWAYS और any transportation is very important to know by all the people. तो हम जानते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन का डिवीजन कितने प्रकार का हुआ था। और एक बार चलिए अब देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन। ये ट्रांसपोर्टेशन होता क्या है, मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि ट्रांसपोर्टेशन मतलब कोई भी गुड्स या इंसान का एक जगह से दूसरे जगह आदान प्रदान या जाना आना को ही कहा जाता है ट्रांसपोर्टेशन। ये ट्रांसपोर्टेशन सिर्फ माल या इंसान को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता नहीं है, बल्कि सभ्यता को भी एक जगह से दूसरे जगह लेके जाता है, मतलब उन्नति कराता है। अब देखते हैं ट्रांसपोर्टेशन का विभाजन। ट्रांसपोर्टेशन को जनरली तीन भागों में बांटा जाता है कि लैंड रूट्स, दूसरा है वाटर रूट्स और तीसरा है एयर रूट्स। तो आज जिस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं ये जनरली है लैंड रूट्स के बारे में। ये लैंड रूट्स को हम सॉइल या मेटल, हाँ, फिर कंक्रीट, रेलवे, पाइपलाइन और रोपवे, ये भागों में, इन डिवीजन में हम इसको कर रखे हैं। लेकिन यहाँ पे पाइपलाइन और रोपवे को छोड़ के जो भी लैंड रूट्स के कैटेगरी में आती है उनको कहा जाता है सरफेस ट्रांसपोर्टेशन, क्योंकि ये सीधे ज़मीन से जुड़ा हुआ है, सीधे ज़मीन से जुड़ा हुआ है, अर्थ सरफेस से, अर्थ क्रस्ट से जुड़ा हुआ है, इसलिए हम इसको सरफेस ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। सही। It has two type, that is roadways and railways. आपको ये याद रखना है। इसके बाद कंक्रीट या अनमेटल रोड को भी तीन भागों में बांटा जाता है। एक जनरल होता है जो कि हम साधारण देखते हैं, हाईवे ये थोड़ा सा बड़ा होता है, और एक्सप्रेसवे जहाँ पे, जहाँ बहुत लंबा लंबा रास्ता होता है वहाँ पे हम एक्सप्रेसवे देख पाते हैं। सही है। अब यहाँ रेलवे का भी डिवीजन दो टाइप का हम देखते हैं, एक होता है नेशनल और एक है इंटरनेशनल। अगर आपको रेलवे के बारे में रोचक तथ्य जानना है तो KAABIL ACADEMY में रेलवे को रिलेटेड ऐसा एक शानदार वीडियो दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है इनका डिटेल्स, आप वहाँ पे जाके एक बार देख लीजिएगा। रेलवे का एक एक चीज़ वहाँ पे बहुत ही शानदार रूप से दर्शाया गया है अपने राजेश सर के द्वारा, आप ज़रूर देखिएगा। फिर आते हैं वाटरवेज के ऊपर। वाटरवेज का तीन डिवीजन होता है। एक है अपना इनलैंड, जो कि कोई एक टेरिटोरी के अंदर स्थित लेक्स या नदी के बीचों में जो वाटरवेज के माध्यम से, या आप कह सकते हो जहाज, नौका, बोट, इस माध्यम से अगर सामान का या इंसानों का आदान प्रदान मूवमेंट्स होता है तो उनको हम कहेंगे इनलैंड वाटरवेज। सही है। फिर आते हैं कोस्टल में। कोस्टल एरिया अर्थात कोई भी कंटिनेंट के बगल में, मान लीजिए ये आपका एक कंटिनेंट है, कंटिनेंट के बगल में इस एरिया में अगर हम ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, ठीक है, तो ये transportation of waterways mode will be called coastal waterways. Hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद आता है सीवे। सीवे मतलब आप समुंदर के बीचों बीच जाके ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं, जैसे कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रांस, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक, North Pacific transportation waterways, ये सारे सीवेज के अंडर आते हैं। सीवेज भी दो टाइप का होता है, एक लाइनर होता है और एक ट्रैम्पर होता है। लाइनर में हम क्या करते हैं, इंसानों को एक जगह से दूसरा जगह पहुंचाते हैं, और ट्रैम्प में क्या होता है, गुड्स का आदान प्रदान करते हैं एक जगह से दूसरा जगह है। फिर आते हैं एयर रूट्स। एयर रूट्स का बात हम जब भी करेंगे, इसका भी दो टाइप का डिवीजन अपने को देखने को मिलता है, एक नेशनल और एक इंटरनेशनल। ये डिपेंड करता है फ्लाइंग के ऊपर कि आप कहाँ से कहाँ जा रहे हो। अगर आपको एक देश के अंदर ही कहीं पे फ्लाई करना होता है तो हम नेशनल एयर रूट्स को पकड़ते हैं, और इंटरनेशनल कहीं जाना होता है या एक देश से दूसरी जगह कहीं जाना होता है तो उस समय हम इंटरनेशनल एयर एयर रूट्स का सहारा लेते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सभी को जानना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब देखते हैं रोडवेज। ये रोडवेज देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये सबसे पुराना ट्रांसपोर्टेशन है, medium of transportation, oldest mode of transportation. इसको आ, दो भागों में बांटा गया है, हमें पता है, एक कच्चा रास्ता और एक पक्का रास्ता, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं जनरली अनमेटल्ड या अनमेटल्ड है और एक मेटल्ड है। Metal made by soil, bricks etcetera, ये जनरली मिट्टी, आ, बालू और कह सकते हैं ईंट के द्वारा बनाया बनाया हुआ रास्ता है, जो कि गांव और आप कह सकते हो जो रूरल एरिया है उस जगह में हम ये देख पाएंगे। ये जनरली बिहार, झारखंड, यूपी, लगभग अपना देश में लगभग 50% रास्ता जो है इसी इसी माध्यम से ट्रांसपोर्टेशन करता है। यूपी और बिहार में इस तरह का जो अनमेटल रोड आप देख रहे हैं इसका नाम खरंजा है। ये आप याद रखिएगा, जान के अच्छा लगेगा, ठीक है। फिर आते हैं पक्का या metal road. Metal road generally जो कि बना हुआ होता है ब्रिक, सीमेंट, स्टोन, पीच, ये अलकतरा उलकतरा दे के जो कि जनरली हम बनते हुए देख रहे हैं आजकल। अपना जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है नितिन गडकरी जी बहुत ही मेहनत कर रहे हैं रोडवेज को डेवलप करने के लिए, क्योंकि हमें सबको पता है एक्सेस टू रिसोर्स डेवलपमेंट का तीसरा पिलर है access to resource. Access to resource हमें तभी मिलेगा जब अपना जब अपना रोडवेज या ट्रांसपोर्टेशन सही होगा। और अपना देश में ट्रांसपोर्टेशन का डेवलपमेंट मतलब ये है ओवरऑल डेवलपमेंट। तो आइए बढ़ते हैं फिर। हाँ, यहाँ देख रहे हैं हम रोमांस इन्वेंटेड।
मैं ये चीज़ लिखा था क्यों? क्योंकि पहली बार जो रोमन लोग थे इन्होंने ही इजाज किया था कि कैसे करके पीच रोड बनाया जाए। सही है, रोमन लोग ने ये किया था। इसमें पहली बार बनाने का कोशिश किया था अपना टेलफोर्ड नामक एक इंजीनियर ने। सही। फिर मैकडम नाम के जो इंजीनियर थे, ये पहली बार पिच रोड बनाने का बीड़ा उठाया था और इन्हीं को फॉलो करते हुए हम पिच रोड का निर्माण करते हैं। आजकल तो बहुत टाइप का पिच रोड बन रहा है, इको फ्रेंडली पिच रोड बनाया जा रहा है, है ना। और आ, ऐसा भी पिच रोड बन रहा है जाकि पैदल चलने से अपना इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रहा है by using the solar energy. सही है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ हाँ हाँ हम यहाँ पे देख सकते हैं कुछ पिच रोड्स वगैरह यहाँ दिया गया है। आप ऐसे रोड आए दिन अपने इंडिया में हम देख पाएंगे। और ये जो रोड देख रहे हैं ये एक्सप्रेस वे, हाईवेज में इस तरह का रोड हम देख सकेंगे। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए roadways, different names of roadways, ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बहुत बार एग्ज़ाम में पूछा गया है आपका एसएससी या आपके PSC इस लेवल पे कि यूएस में यूज़ होने वाली जो रास्ता है, रोडवेज है, इनका नाम क्या है। इनको जनरली हाईवेज या एक्सप्रेसवेज कहा जाता है। जिस इसी नाम को लेके हम भी आगे अपना रोडवेज का नाम रखे थे। फिर जर्मनी में इसको ऑटोबान्स कहा जाता है, इटली में ऑटोस्ट्रेड, यूके में मोटरवेज और फ्रांस में ऑटो रूट। इंडिया में तो पता ही है, इसको हम नेशनल हाईवेज या हाईवेज या एक्सप्रेसवेज कहते हैं। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए classification of roadways according to length and importance. हम रोडवेज का क्लासिफिकेशन करते हैं लेंथ और इसका इम्पोर्टेंस के ऊपर। तो पहला जो रोडवेज था इसका नाम था इंटरनेशनल रोडवेज, जो कि लेंथ और इम्पोर्टेंस के ऊपर बेस करके है। सबसे पहला हम यहाँ देखेंगे एग्जाम्पल में एन एच थर्टी फाइव, जो कि कलकत्ता से ढाका तक था बहुत पहले, लेकिन अभी ये हम यहाँ देख सकते हैं कोलकाता वेस्ट बंगाल से ये आपको अगरतला तक पहुँचाएगा।
इसलिए इसका नाम बदल के रखा गया है एन एच हंड्रेड ट्वेल्व। इसे क्या कोलकाता से नॉर्थ ईस्ट का दूरी अभी कम हो गया है, नहीं तो पहले हमें नॉर्थ ईस्ट से सिलीगुड़ी, फिर सिलीगुड़ी से कलकत्ता आना पड़ता था, जो कि अभी सीधे हम बांग्लादेश होके वेस्ट बंगाल आ सकते हैं नॉर्थ ईस्ट से डायरेक्ट कोलकाता। इससे क्या समय का बचत हो रहा है। फिर आते हैं त्रिभुवन सड़क, जो कि रक्सौल बिहार से काठमांडू नेपाल तक है। रक्सौल बिहार से काठमांडू नेपाल तक, ये एक इम्पोर्टेंट इंटरनेशनल हाईवे है। यहाँ पे त्रिभुवन एयर रूट या एयरपोर्ट स्थित है नेपाल में, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है exam exam point of view से भी और नेपाल का आपका इकोनॉमी के लिए। ये बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्शन करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टूरिस्ट बाय एयरवेज अभी आसानी से नेपाल पहुंच जा रहा है, जहां पे स्थित है त्रिभुवन एयरपोर्ट। सही। अब तीसरा जो एग्जाम्पल हम यहाँ दिए हुए हैं, इंडिया पाकिस्तान वाघा बॉर्डर। ये वाघा बॉर्डर के माध्यम से हम इंडिया का जो दिल्ली दिल्ली से बस छूटती है, जो कि वाघा बॉर्डर होके पाकिस्तान का काबुल या इस्लामाबाद तक को जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा मुहिम है गवर्नमेंट द्वारा, ताकि एक दूसरे के साथ हम अच्छा रिलेशन बना के चल सके। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा है हाईवेज। हाईवेज होता क्या है? Highways connects one to the other side of a country. मतलब हाईवे क्या है, कंट्री का एक साइड को दूसरा साइड से जोड़ता है। ऐसा जो रोडवेज है इसको कहा जाता है अपना हाईवेज। जैसे कि एग्जांपल में मैं यहाँ दिया हुआ हूँ जीटी रोड। जीटी रोड मतलब ग्रैंड ट्रंक रोड, इसको शेरशाह सूरी रोड भी कहा जाता है। ये जनरली इंडिया में आपको दिल्ली से लेकर कोलकाता तक देखने को मिलेगा, जो कि पहले देश विभाजन से पहले ये काबुल से लेकर ढाका तक होता था। हाँ, अभी जब देश विभाजन हो गया तो अभी ये दिल्ली से, आप दिल्ली तो नहीं, आप कह सकते हो पंजाब, पंजाब का अमृतसर से लेकर कलकत्ता तक है, जो कि एन एच वन और एन एच टू से इसका डिवीज़न हुआ है।
सही है। इसका निर्माण बहुत पहले ही शुरू हुआ था। ये पहले अनमेटल रोड हुआ करता था। जब चंद्रगुप्त मौर्य का शासन था और पूरा अफगानिस्तान से लेकर बंगाल तक, तब इन्होंने कच्चा रास्ता का निर्माण करना शुरू किया था, जो कि बाद में शेरशाह ने इसका, शेरशाह सूरी ने लगभग इसको और भी एक्सटेंड किया, फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको पक्का रास्ता में कन्वर्ट किया। सही है। अब देखते हैं फीडर रोड। फीडर रोड ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फीडर रोड होता क्या है, आप यहाँ देख सकते हो, एक ऐसा रास्ता जो कि गांव या कोई म्यूनिसिपैलिटी एरिया से निकल के डायरेक्ट नेशनल हाईवे को जोड़ता है या नेशनल हाईवे के साथ जुड़ जाता है, तो ऐसे रोडवेज को हम कहते हैं फीडर रोडवेज। जैसे सिलीगुड़ी में है स्टेशन फीडर रोड, ठीक, जो कि जाके जुड़ता है एन एच थर्टी फोर के साथ। फिर आते हैं यहाँ पे और भी एक एग्जांपल दिया है, जैसे आप देख सकते हो एस एच ट्वेल्व। एस एच का मतलब होता है स्टेट हाईवेज। जैसे एस एच ट्वेल्व जो कि अलीपुरद्वार और नक्सलबाड़ी को जोड़ता है, ये इसका बीच का जो दूरी है तीन सौ बावन किलोमीटर है। और एक बार बता देना है, फीडर रोड्स का अगर क्लासिफिकेशन हम करें तो इसमें हम देखेंगे एस एच, एस एच का मतलब होता है, मैंने बताया अभी, स्टेट हाईवे, डी एच का मतलब डिस्ट्रिक्ट हाईवे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वेस्ट बंगाल में लगभग पंद्रह स्टेट हाईवे है। ये नंबर आप याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं विलेज रोड। विलेज रोड जो कि P M G S Y प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जो कि दो हज़ार सात में पास हुआ था। इसका मुहिम ये था कि गांव में कहीं भी कच्चा रास्ता ना दिखे और एक साफ सुथरा रास्ता हो, जिससे कि कोई भी दिक्कतें, कोई भी प्रॉब्लम जो वाटर लॉग्ड का या पानी जमने का जो भी समस्या होता था, जिससे रास्ता ख़राब हो जा, जाता था, मूवमेंट में असुविधाएं होती थी, इसे दूर किया जाए। लगभग आज का डेट में इसलिए कह, कह सकते हैं हम आधा से ज़्यादा इंडिया में रोडवेज दिखाई देता है। ठीक, अब आते हैं माइलस्टोन पे। ये माइलस्टोन हम आए गिनत देखते ही चलते हैं कि हर रोडवे के बीच में एक माइलस्टोन आता है, जहाँ पे हम देख पाएंगे विभिन्न तरह का जगह का नाम और साथ ही साथ वहाँ पे डिस्टेंस, और यहाँ पे एस एच या एन एच बोल के कुछ लिखा हुआ रहता है, जैसे ये अलीपुर, ठीक है, और यहाँ पे डिस्टेंस लिखा हुआ रहेगा। ऐसे ऐसे माइलस्टोन हमको रोड के साइड में देखने को मिलता है। तो ऐसे रोडवेज का डिफरेंट कलर्स होता है, जिससे हमें पता चलता है कि हम कौन से रोडवेज में हैं, क्या हम नेशनल हाईवे में हैं, क्या हम स्टेट हाईवे में हैं, क्या हम डिस्ट्रिक्ट हाईवे में हैं, क्या हम रूरल हाईवेज में हैं। इससे पता चल, इसको हम कैसे जानेंगे, हम कलर्स के माध्यम से जान पाएंगे कि ये माइलस्टोन कि कहाँ का है और ये माइलस्टोन हमें कौन रास्ते पे लेके जा रहा है, ये रास्ता क्या नेशनल हाईवे है या दूसरा कोई। चलिए देखते हैं। नेशनल हाईवे में हो अगर आप, तो आपको देखने को मिलेगा वाइट और येलो कलर का माइलस्टोन, याद रखिएगा। अगर आप स्टेट हाईवे में हो तो वाइट और ग्रीन कलर का माइलस्टोन देखने को मिलेगा। अगर आप डिस्ट्रिक्ट हाईवे पे हो तो वाइट और ब्लैक कलर का माइलस्टोन देखने को मिलेगा। और अगर रूरल रोड पे हो तो वाइट और रेड का माइलस्टोन देखने को मिलेगा। माइलस्टोन के बारे में और एक चीज़ अब मैं आपको बताना चाहूँगा। जब विद्यासागर कोलकाता आ रहे थे तब उन्होंने वन टू टेन तक का कैलकुलेशन या आप गिनती वो सीखा था माइलस्टोन देख के ही। देखिए माइलस्टोन से भी हम जान सकते हैं गिनना या पढ़ना। अगर इंसान चाहे तो कभी भी किसी भी चीज़ से सीख सकता है, जैसे विद्यासागर मैंने अभी बताया, माइलस्टोन देखा वन टू सीख गए, सही है। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहाँ देखेंगे हम इम्पोर्टेंस ऑफ रोडवेज। पहला इम्पोर्टेंस हम यहाँ देख रहे हैं कि ये हमें कोई भी रिमोट एरिया जहाँ तक पहुँचना आसान नहीं होता, वहाँ हम रोडवेज के माध्यम से आसानी से पहुँच सकते हैं। दूसरा है जो शॉर्ट डिस्टेंस, कम दूरी तय करने के लिए हम रोडवेज का सहारा लेंगे। तीसरा जो है एग्रीकल्चरल गुड्स जो भी होता है इसको ट्रांसपोर्ट करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होता है रोडवेज, क्योंकि रोडवेज अगर रोड ना हो तो जो रूरल एरिया में हम आसानी से जा नहीं पाएंगे और वहाँ से उत्पन्न जो द्रव्य है उसको मार्केट तक पहुँचा नहीं पाएंगे। तो रोडवेज में इनका इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा होता है। फिर इंडस्ट्रियल गुड्स, इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल गुड्स जैसे भी कच्चा माल हो या बाई प्रोडक्ट हो, इसको लेने और जाने में बहुत ही ज़्यादा योगदान होता है अपना रोडवेज का। और ये रोडवेज कम समय दूरी करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और इसका, इसके लिए समय भी बहुत कम होता है, कम लगता है। और फिर लाइट प्रोडक्ट, कोई भी लाइट प्रोडक्ट मतलब कम वजनी जो भी पदार्थ होता है, इसको हम अगर एक जगह से दूसरा जगह लेके जाना चाहेंगे तो उसके लिए सबसे सूटेबल चीज़ है अपना रोडवेज। फिर एनी टाइम हम कभी भी रोडवेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने पास बस व्हीकल होना चाहिए, है ना। फिर क्या है, एसेंशियल गुड्स, कुछ भी एसेंशियल गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन मेनली शॉर्ट डिस्टेंस के लिए हम रोडवेज का ही इस्तेमाल करते हैं। और डिफेंस और सिक्योरिटी के लिए तो रोडवेज बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बॉर्डर जो एरिया होता है वहाँ पे जनरली हम जाना पसंद करते हैं या जाना चाहेंगे रोडवेज के माध्यम से ही, क्योंकि ये अपने को जल्द से जल्द वहाँ तक पहुँचाने में मदद करता है। सही है। अब देखते हैं डिसएडवांटेज। इसका डिसएडवांटेजेस भी है। देखिए हम पहला डिसएडवांटेज में देखते हैं एक्सपेंसिव। रोडवेज में रोडवेज में हम अगर ट्रा, ट्रांसपोर्टेशन करते हैं तो खर्चा कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ से अगर सिलीगुड़ी जा रहे हो तो आपको लगभग एक से एक सौ बीस रुपये या एक सौ चालीस रुपये का भाड़ा खर्चा करना होगा। लेकिन आप अगर रेलवे में जाते हो, रेल्स के माध्यम से जाते हो तो साठ सत्तर रुपये से ज़्यादा भाड़ा लग नहीं रहा। मतलब क्या, रोडवेज कुछ ज़्यादा महंगा है। ठीक है। लिटिल गुड्स ट्रांसपोर्ट, अगर आपको कम सामग्री आदान प्रदान करना है तो रोडवेज सही है, लेकिन ज़्यादा करना है तो सही नहीं है, इससे बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है। हाँ, फिर रेनी एंड वेट, अब देखिए रेनी और विंटर सीजन में ये सही नहीं होता। ठीक, रेनी सीजन में रोडवेज ख़राब हो जाता है, जो कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत ही ख़राब, और विंटर सीजन में तो और भी नहीं, क्योंकि ठंडा कुछ ज़्यादा ही लगता है आप अगर रोडवेज में ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो। और ये एक्सीडेंट प्रोन होता है। रोडवेज के माध्यम से जब भी हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो एक डर लगा हुआ रहता है कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। इसका मेन रीज़न क्या है, रोडवेज का सही नहीं होना। इसीलिए आज के डेट में भारतीय सरकार रोडवेज के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे रहा है। फिर आता है long distance. Long distance journey करना कंफर्टेबल नहीं होता है रोडवेज पे, इसीलिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, रेलवेज का, और नहीं तो या रूट्स का हेल्प लेते हैं, ठीक है। और ट्रैफिक, ट्रैफिक का समस्या तो बहुत ही ज़्यादा होता है। जनरली आप देखिएगा नौ से दस, नौ से ग्यारह बजे का बीच में जो कि ऑफिस आवर होता है, बहुत ही रश आवर होता है, ट्रैफिक बहुत ही जैम होता है। इससे क्या होता है, हम कहीं आसानी से पहुंच नहीं सकते। तो एक डिफ़िकल्टीज है ट्रैफिक का, मतलब अपना रोडवेज का। दूसरा है फिक्स टाइम, हम फिक्स टाइम में पहुंच नहीं सकते रोडवेज के कारण, क्योंकि ट्रैफिक में जाम होता है। तो फिक्स टाइम, एक फिक्स टाइम में इतना बजे से इतना बजे तक मुझे वहाँ पहुँचना है, ये पॉसिबल बहुत कम ही होता है। तो अगर आप रोडवेज में कहीं पे ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि आप जितना जल्दी निकल सको उतना अच्छा है। फिर आता है नॉट कंफर्टेबल. मैंने पहले ही बताया रोडवेज कंफर्टेबल नहीं है, रोडवेज लॉन्ग जर्नी के लिए कंफर्टेबल नहीं है। आपका पैर सुकड़ जाएगा, ऐसे लगेगा चलो दो पाँच घंटा ब्रेक ले। हाँ, ब्रेक लिया भी जाता है खाने के लिए या फिर शौचालय जाने के लिए ब्रेक लिया जाता है, फिर भी ये कंफर्टेबल नहीं है और ये सिस्टमेटिक नहीं है। हर जगह रोडवेज को मेंटेन करना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशन है, रेन होता है, है ना, कभी-कभी भूकंप भी आ जाता है। तो इसके माध्यम से क्या होता है, रोडवेज ख़राब हो जाता है, ब्रेक करना शुरू होता है। तो ये सिस्टमेटिक नहीं है, जो कि ये एक डिसएडवांटेज है रोडवेज का। अगर हम विश्व भर की बात करें तो USA rank first in roadways, ठीक है, रोडवेज में नंबर वन में आता है अपना यूएसए, ये आप याद रखिएगा। और रोड डेंसिटी का बात अगर करें हम तो जापान का रोडवेज डेंसिटी सबसे ज़्यादा है और सेकंड में आता है अपना यूके डेंसिटी के मामले में, ठीक, यूके। तो अब ये याद रखिएगा, यूएसए में लगभग सात मिलियन किलोमीटर, सात मिलियन किलोमीटर का रोडवेज है। हाँ, ये आप याद रखिएगा। अपना इंडिया भी अभी कम नहीं है, बहुत आगे बढ़ रहा है। इंडियन रोडवेज के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। होप दोस्तों आपको आज का क्लास अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे बहुत लोग हैं जो कि वीडियो को देखते सिर्फ है लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और भी अपने KAABIL ACADEMY के यूट्यूब चैनल में ऐसे बहुत सारे वीडियोस दिया हुआ है जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर आप कुछ नया जानना चाहते हो तब भी आप KAABIL ACADEMY का वीडियो को देखिए, आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलेगा।
हाँ, तो आप ज़रूर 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 चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with Kaabil Academy and make your SBIP or an SSC CGL dreams come true. Download the app now.